यूपिका बैटे, गीता में एक श्लोक है इसका मतलब है, दिन भर ऐसा कर्म करना चाहिए, ऐसी मेहनत करनी चाहिए, ताके रात को आपको चैन की नींद आ सके तुम्हारा चेहरा बता रहा है कि तुम विचलित हो और तुम ने अपने कर्म को अधूरा छोड़ दिया है तादा बाबू, मैं, मैं सब मैनेज कर लूँगे मैं तुमसे कोई सफाई नहीं मांग रहा हूँ बिटे, बिजनस के प्रती अपने कर्तव्वे के इलावा परिवार के प्रती भी तुम्हारा कर्तव्वे होना चाहिए और इस कर्तव्वे को तुम्हा धूरा नहीं छोड़ सकती हो इशा के प्रती जो जिम्मेदारी तुम्हे परे कंदों पर ली थी तुम उसका निर्वाह ठीक से नहीं कर पा रही ही हो बिटे यह दातर बाबू इशा के साथ जो भी हो है वो किसी की सोची समची प्लानिंग है मैं सच कह रही हूँ दातर बाबू मैं मैं उसे छोड़ूंगी नहीं अब तक क्या किया है तुमने बेटे यह जीवन भी एक समर भूमी ही है एक युद्धा को हर वक्त चौकन्ना रहना पड़ता है युवी बेटे पेड़ियों की महनत और पसीने का जोड है ये कंपनी ये माजन ग्रुप और इसकी नाक और साख पर कोई आज नहीं आनी चाहिए दादा बाबू आपका मुझ पर विश्वास मेरी सबसे बड़ी ताकत है तहीं आपका मुझ पर भरोसा तगमगा तो नहीं गया ना दादा बाबू मुझे बस थोड़ा सा समय चाहिए मैं दोनु फरंट पे ना सब कुछ ठीक कर दोगी बेटे वक्त सभी के पास उत्रा ही है दिन के चौबीस गंटे बेटे हो सकता है जीवन तुम्हें दुबारा मौका जरूर दे लेकिन बिसनस का बाजार फर्गिस नहीं देगा जे दादा बाबू दादा बाबू आपकी डाट में न मुझे पापा की डाट सुनाए दी मैं पापा की डाट सुनका बहतर से और बहतर ही बनिया पापा भी न मुझे बिल्कुल आपके तरह ही डाट दी उसमें मेरी ही परवरिष थी बिटे सोना आग में तपकर और निखरता है वो हर तरह से तपकर घरा सोना बन गया था दादा बाबू मैं भी तपकर और निखरने के लिए तयार हूँ और मैं आपसे प्रॉमिस करती हूँ कि मैं अपने संस्कार अपना परिवार अपने बिजनिस को सहेच समेठ कर रखूंगा या प्रॉमिस योँ जीति रो जीति रो एक लो यो विका तुमने वेन्यू भी ढूंड लिया तुमें मॉडल्स भी मिल गई तुमने अपने ब्रैंड का नाम तक बचा लिया लेकिन फिर भी अपने ब्रैंड के लांच को बचा नहीं पाई हलांकि वो वाद्रोब माल फंक्शन मैंने नहीं करवाया था अरे कवीर इतनी घटिया हरकत करी नहीं सकता है इस टॉन माय स्टाइल लेकिन एक बात तुमें माननी होगी योईका तुम कितना भी चाहौ कितनी भी कोशिश कर लो तुम कवीर से जीत ही नहीं सकती। तुम कभी कवीर को हला नहीं भाओगे नील प्रीमभूमी ब्रैंड को फिलार के लिए मैंने पौस कर दिया है मतलब?... प्रीमभूमी ब्रैंड में आगे और कोई काम नहीं होगा रोग दिया है और ये बात मैं दादा बाबू को भी बता चुकी हूँ ये बता होगी I know Nihil, I know पर इस सब के बारे में हम बात में भी तो सोच सकते हैं मुझे ना फिलाल सर्फ इशा के चिंता हो रही है उसकी तबियत के चिंता हो रही है उसकी बदनामी की और महाचन ग्रूप की बदनामी की अ तुमें समौन के बारे में कुछ पता चला? नहीं, बढ़ाल दू नहीं पता चला लेकिन वह मौदिलिंग एजनसी से उससे ओरिजिनल मॉडूल का कॉंट्र्क मॉड़ाया मैंने तो तुम उस औरिजिनल मॉडल से क्यों नहीं बात कर लेते देए सर जैसा आपने कहा था सारे हाई फॉलिविंग मीम पेजेस और मैसेज़ज़ ग्रूप के एड्मिन्स कॉल पे हैं एक साथ सबसे पहले मैं आप सबको बताना चाहता हूं कि आप बहुत बड़िया काम कर रहे हैं मैं आप सबसे पूछना चाहता था कि आप पॉलिडे पे कहां जाना चाहते हैं Dubai, Hawaii, Thailand, Singapore, all expenses paid, ठाना, पीना, रहना और याश्यूपी आपको वही करना है जो आपको करना आता है you all are expert at it, memes बनाने हैं, forward messages, put patang videos जो वाइरल हो सके, महाजन के यहां जो भी हुआ है आप सबको पता ही होगा चीर हरण हो गया this is not a joke, आपके memes, messages, आपके वीडियो सब यूवी का महाजन के बारे में होंगे, हमें यूवी का महाजन का नाम बदना है, महाजन नाम की खिली उडानी है, ठीके सर, done एक और बात, जिसके भी वीडियो, memes, messages सबसे जादा ट्रोल होंगे, उसे एक holiday के साथ साथ मेरी तरफ से एक special package भी मिलेगा so go on, start your work यह सारा content shareholders के पास पहुंच जाना चाहिए, okay sir यह सारा चाहिए झाल यह सारा ट्रोल यह सारा गल यह सारा ट्रोल जब आपके पर दो नहीं है, इस घटना के पीछे ना कभी रिन्वाल नहीं है, मेरा इंस्टेंट कह रहा है कि इस अब के पीछे सिमान और डीजे का ही हाथ है, और मुझे बहुत जल्द इसका प्रूफ भी मिल जाएगा, लेकिन फिलाल, मुझे अटेंशन हो रही है, इशा की बहुत जादा टेंशन हो रही है उस लड़की की मुझे, जो सब कुछ हुआ एना नेल, उस सब के रेपकेशन्स इशा में नहीं बढ़ने चाहिए, जो हुआ उसकी जिम्मेदार तुम खुद हो, यो विका, नाही तुम अपना एंपायर पचापाओगी, और नाही परिवा झाल यह जो कुछ भी हुआ ना, उसमे तेरी कोई एकलती नहीं है, प्लीज अपने आपको ब्लेम मत कर, आ किन फील यूर पेन, कबी कबीना सिच्वेशन ऐसी आजाती है, जो हमारा टेस्स लेती है, और अगर ऐसे हमामे एक साथ रहेंगे ना, तो सब चीक हो जाते हैं, प्लीज बी स्ट्रॉंग, सब चीक हो जाएगा अर्जुन, मुझे बस एक बात बता, कि सिमॉन इशा को मौडलिंग के चकर में गाइड करती रही है, क्या? हाँ सिमॉन इशा को गाइड नहीं कर रही है, अर्चुन, उसे मिस गाइड कर ही है, इशा को बुला उसे समझाना पड़ेगा, सिमॉन डीजी के कहने पर उसे बहकार ही है तू अरामकर, मैं भी आया है एड़ाइंस पड़ी आपने दादा बाभू महाजन एम्पायर की रेपूटेशन को आपकी युविकाने कहां पोचाया है? देखो ना, बढ़ो इसने जैपोहसिन बनी दी वो महाजन गृप पे, महाजन फामिली नेम पे, बिस्ने पे, सब पे ऐलिगेशन बिस्नेस बूस्ट करने क्ले ऐसे गिमेखमलों अपने सपने में नहीं करेंगे पर लुकसान हो चुका इटाथा बाभू अधाबग तबाभू इस इवेंट से हुआ है मार्कित खुलने से पहले हमारे स्टॉक प्राइस लोग बॉटम से लिट कर चुके होंगे सब से नीचे ऐसा अभी तक हुआ नहीं है बर हुआ होगा क्योंकि आपको भरोसाता इस युवेका पढ़ वेखा लादा बाभू आपके भरोसे का कितना बड़ा रिवाड मिला है आम सबको युवेका पिटे मैंने तुमसे सुभा भी पूछा था कि जो की चड़म पर उच्छाला गया है उसे अपने दामन से साफ करने के तुम्हें कौन सा उपाहिस होचा है आज जानना चाहता हूँ आज युँ कि को में कि ऐशाम इशाब बेटे दरवाजा खोल तेरह ले थाना लेकर आए हूँ अनादर ड्रामा भूमी ऐसा करो कि उससे कहो कि उसके ना खाने से जो ये फैमिली की रेपिटेशन और बिजनिस की रेपिटेशन खराब हुई है वो ठीक नहीं होगी तो खाना खा ले कार्गी भावी आपको पता है ना कि इशा इतनी दुखी है आज की दिन तो असा मत कीजिए क्या रीजन है भूमी तुम्हें अभी भी लगता है कि तुम्हारी ये बेटी युविका इनुसेंट है ये नियूस मीडिया, सोशल मीडिया मीम्स क्या-क्या हमारे कैरेक्टर के बारे में बात कर रहे है तुम्हें सुना है, तुम्हें देखा है हो, अच्छली नहीं देखा होगा क्योंकि तुम तो यहां अपनी इस बेटी को खाना खिलाने में बिजी हो और अज जो भी हमारी फैमिली के कैरेक्टर के बारे में बोला जा रहा है ना अज़ अज़ दुम्हें दूटर यूविका कार की भाबी आप भकती नहीं है हर वक्त हमें नीचा दिखाती रहती है धाले अच्छी मैं कुछ भी ने कर रही हूं ति जो कुछ भी हो रहा है ना तुम्हारी बेटी यूविका कर रही है जब उससे इस चैर्मेंशिप सम्हलती नहीं है तो उसने एक्सेप्ट क्यों करी हां खुद तो डूबेगी और हम सब को डुबाएगी शेम और रही बात नीचा दिखानी की सो प्लीज हमने कुछ नहीं किया है वो हम सब को नीचे खीच लाई है और तुम कह रही हो मैं कुछ भी ना कहूं ओके, I will not say a word बत एक बात तुम्हारी डॉर्टर युविका से जरू पूछ लेना ये जो हमारी फैमिली और बिसन्स रेपिटेशन आईसी उसे वो कैसे बाहर निकालेगी करी आँ अभी दो मिनट में इंडिया के टॉप सोचल मेडिया इंफ्लॉएंसर इस कॉल पर होंगे अगर इस वीडियो कॉल पे कुछ भी तुम्हारे अगेंस्ट गया तो कंपनी को भूल जो ये तुम्हारे इज़त की धज़ियों उड़ा सकते है नील मेरे पास फिलाल पेस्ट ऑप्शन यही है आईनों की सोचल मेडिया एक इनसान की एक कमपनी की इमिज रातो रात या तो बना सकता है या तो बिगाड सकता है मेरे दुश्मनों ने जो मेरे अगेंस फॉर्फ नारेटिर तयार किया है उसे तोडने का मेरे पास फिलाल यही वेस्ट ऑप्शन है तुम पक्का कर लोगी ना जब तक सच मेरे साथ है और तुम मेरे साथ होना मैं सब कुछ कर लोगी गो फार इट हाई गाईस, मैं मैं योविका प्रेमराज महाजन आप सब लोगों से आज अपने तिल के बात कहना चाहती हूँ महाजन गूप अफ कंपनीस की चैपरसन और इशा की बड़ी बहन तोनों रूप में आप लोगों के सामने हो आप सब लोगों के लिए प्रेम भूमी लांच पर जो कुछ भी हुआ है उसे मेरी बहन, मेरे परिवार, महाजन गूप अफ कंपनीस से रिलेटेड बहुत सारी ऐसी अफ़ाय ट्रेंड हो रही है वो सब कुछ जूट है सच कुछ और ही है लेकिन उसे पहरे आप लोग को जो भी सवाले आप मुझसे पूछ सकते हैं आप जो कुछ भी बोर रहे हैं वो सरासर जूट है सच उसका उल्टा है आमने ऐसा कोई भी गिमिक प्लान नहीं किया मैं एक बिजनस रूमेन बाद में हूँ लेकिन एक बीटी एक बहन पहले हूँ मुझे जो संसकार मिले हैं अगर पूरी दुनिया की तौलत भी मेरे सामने आ जाए मैं उसे ठोकर मार कर अपने परिवार के सम्मान को चुनोंगी आप अपनी बहन के साथ ऐसा कुछ करेंगे लोकेश अरे पागल हो क्या मैं अपनी बहन के साथ ऐसा क्यों करूंगा तो फिर आपने ये कैसे सोच लिया कि मैं अपनी भेहन के साथ ऐसा कुछ भी करूँगी? जस बिकर्स मीडिया में, ये सोचल मीडिया में कुछ भी इन्फरमेशन फैल रही है, आपने उसे सच मान लिया बट वार्डरो मालफंक्शन रोज थोड़े न होता है आपके ब्रेंड लॉँच पर ऐसा हुआ, सवाल तो होंगे ही? बिलकुल होंगे, लेकिन हर सिक्के के दो पहलू होते हैं आप लोग ने इस बात को सच मान लिया कि ये कोई पब्लिसिटी स्टन्ट है, जबकि सच इसका उल्टा है ये किसीने महाजुल रूप अफ कंपनीज की इमिज को खराब करने के लिए, मेरे ब्रेंड को फेल करने के लिए ये साजिश रची है और जो मीडिया में नारेटिफ स्प्रेड हो रहा है न, ये सब भी उसीने किया है हो सकता है कि आपकी बात सच हो, बट मैं कैसे मान लूँ कुछ दिनों में सच बाहर आएगा जब उसका प्रूफ बाहर आएगा तब मान लीजेगा यू आ सो क्लेवर बड़ी चाला की सेह आपने अपना ब्लेम किसी और पर डाल दिया कैसे? महाजन ग्रुप की हिस्ट्रे में बहुत से ब्रैंड लॉँच हुए है लेकिन शोस्टॉपर फैमिली से पहली बार कोई बना है वो क्योंकि इशा मॉडल बनना चाहती है वो मॉडलिंग को अपना करियर बनाना चाहती है महाजन फैमिली की लड़कियां मॉडलिंग करेंगी दो पैसों के लिए रैंपे वोक करेंगी ये बात कुछ अज़ब नहीं हो रही देखिये फैमिली विरासत अपनी जगा और एक लड़की के सपने अपनी जगा अगरी शा मॉडलिंग करना चाहती है अगर एक कोई भी लड़की मॉडलिंग करना चाहती तो उसमें क्या गलत है क्या एक लड़की को सपने देखने का हक नहीं है click the show links and enjoy watching the videos